Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, STET 2020 के सामाजिक विज्ञान के भाग दो के इस सीरीज में आप सभी का स्वागत है। ये स्टेट स्पेशल सामाजिक विज्ञान का भाग दो सीरीज चलाया जा रहा है। इसमें आपको सामाजिक विज्ञान के जितने भी वो प्रश्न हैं जो पूछे गए हैं पिछले एग्जाम में, वो प्रश्न कराए जा रहे हैं। साथ ही इसके सीडीपी यानी CHILD DEVELOPMENT & Pedagogy, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का भी सीरीज चलाया जा रहा है। उसमें भी वह प्रश्न कराए जा रहे हैं जो पिछले कई सारे UPTET, Rajasthan TET, TET के एग्जाम में पूछे गए हैं, तो उसका सीरीज चलाया जा रहा है। उसका भाग आठ अपलोड कर दिया गया है, वो भी आप जरूर देखें। तो सभी वीडियो देखें और सभी वो वो प्रश्न है जो एग्जाम में पूछे गए हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये स्टेट का जो नौ से इक्कीस सितंबर के लिए इक्कीस सितंबर के बीच एग्जाम होगा, उसके लिए ये दोनों सीरीज चलाया जा रहा है, तो वीडियो जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं अपना ये सामाजिक विज्ञान का आज का दूसरा सेशन। आप सामाजिक विज्ञान का ये दूसरा सेशन जरूर देखें। साथ ही अगर सरकारी नौकरी की बेहतर ऑनलाइन तैयारी करनी है तो बेहतर ऑनलाइन तैयारी के लिए Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर ले, यहाँ आपको बेहतर तैयारी कराई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना ये सीरीज का आज का पहला क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, बुद्ध ने अपना प्रथम धर्मोपदेश दिया और बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो इसके ऑप्शन है लुम्बिनी में, सारनाथ में, सांची में या गया में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सारनाथ में। बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश सारनाथ में दिया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। राजा हर्षवर्धन पराजित हुए थे। राजा हर्षवर्धन किससे पराजित हुए थे? तो ऑप्शन है पंजाब के राजा द्वारा, कामरूप के राजा द्वारा, दक्षिण के चालुक्य शासकों द्वारा या बंगाल के राजा द्वारा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, दक्षिण के चालुक्य शासकों द्वारा राजा हर्षवर्धन पराजित हुए थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, आईने अकबरी लिखी गई थी। आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई थी? ऑप्शन है फिरिश्ता द्वारा, इब्न बतूता द्वारा, बीरबल द्वारा या अबुल फजल द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, आईने अकबरी अबुल फजल द्वारा लिखी गई थी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह छिड़ने की अवधि में गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन है कैनिंग, डलहौजी, कर्जन या लॉरेंस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जब छिड़ा था उस समय लॉर्ड कैनिंग गवर्नर जनरल थे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किया गया। अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है कर्जन द्वारा, नेहरू द्वारा, मैकाले द्वारा या डलहौजी द्वारा।
तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, मैकाले द्वारा। लॉर्ड मैकाले द्वारा भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रवर्तन किया गया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? और इसके ऑप्शन है J B Kripalani, Rajendra Prasad, J L Nehru, Nehru यानी जवाहरलाल नेहरू या बी आर अंबेडकर। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, बी आर अंबेडकर. भारतीय समिति संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? बी आर अंबेडकर, बाबा साहब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है एवं इसे मुझे अवश्य पाना है, किसने कहा था? ऑप्शन है G B Tilak, Lala Lajpat Rai, M K Gandhi या एस सी बोस। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जी बी तिलक, यानी बाल गंगाधर तिलक ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, भारतीय संविधान गृहीत हुआ, भारतीय संविधान कब गृहीत हुआ था? तो इसके ऑप्शन है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को या इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो भारतीय संविधान कब गृहीत हुआ था? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान गृहीत हुआ था। अगला क्वेश्चन है, एक राज्य का राज्यपाल क्या बताना है क्या होता है? विधानमंडल द्वारा निर्वाचित होता है, प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत होता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा नियुक्त होता है या भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। कौन? राज्य का राज्यपाल किसके द्वारा नियुक्त होता है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, एक राज्य का कार्यकारी प्रधान कौन होता है? और इसके ऑप्शन है मुख्यमंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति या राज्य के जनगण। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर बी सही होगा। एक राज्य का कार्यकारी प्रधान कौन होता है? तो उस राज्य का राज्यपाल कार्यकारी प्रधान होता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, गुलिवर ट्रेवल्स पुस्तक को किसने लिखा है? और इसके ऑप्शन है Samuel Johnson, Jonathan Swift, Oliver Goldsmith या एडिसन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा option B, Jonathan Swift. Gulliver Travels किसकी पुस्तक है? तो जोनाथन स्विफ्ट की पुस्तक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन नंबर बारह, डेविड कॉपरफील्ड को किसने लिखा है? डेविड कॉपरफील्ड किसकी पुस्तक है? तो इसके ऑप्शन है George Eliot, W M Thackeray, Thomas Hardy या चार्ल्स डिकेंस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा option D, Charles Dickens. Charles Dickens की पुस्तक है डेविड कॉपरफील्ड। चलिए अगला देखते हैं, फेलुदा पात्र का सृजन किसने किया?
और इसके ऑप्शन है सत्यजीत राय, शंकर, विभूति भूषण बंदोपाध्याय या रविंद्रनाथ टैगोर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन ए सत्यजीत राय। सत्यजीत राय ने फेलुदा पात्र का सृजन किया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन नंबर चौदह, श्रीकांत पात्र का सृजन किसने किया? और इसके ऑप्शन है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय या मानिक बंदोपाध्याय, सत्यजीत राय। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने श्रीकांत पात्र का सृजन किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, गीतांजलि पुस्तक किसने लिखी है? और इसके ऑप्शन है काजी नजरुल नजरुल इस्लाम, सत्येंद्र नाथ दत्त, रविंद्रनाथ ठाकुर या बिहारी लाल चक्रवर्ती। और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी रविंद्रनाथ ठाकुर। रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा गीतांजलि पुस्तक लिखी गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपको बता दें कि STET 2020 के सामाजिक विज्ञान का सीरीज का भाग दो है। सभी में पच्चीस प्रश्न वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं। तो उस क्वेश्चन की हम सीरीज चला रहे हैं, ये भाग दो है, इसमें भी पच्चीस क्वेश्चन होंगे। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। विश्व के सबसे छोटे देश का नाम बताइए, कौन सा देश है? ऑप्शन है मालदीव, इजराइल, चिली या वेटिकन सिटी। तो विश्व का सबसे छोटा देश कौन है? सबसे छोटा देश है ऑप्शन डी वेटिकन सिटी। ये विश्व का सबसे छोटा सा देश है। अगला है नासिक अवस्थित है। नासिक किस नदी के तट पर अवस्थित है ये बताना है। तो कृष्णा नदी के तट पे, कावेरी नदी के तट पे, गोदावरी के तट पे या नर्मदा के तट पे। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? सही सही ऑप्शन क्या होगा? तो सही ऑप्शन होगा इसका सत्रह का सी, गोदावरी नदी के तट पे। नासिक गोदावरी नदी के तट पे अवस्थित है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, केरल की राजधानी कहाँ है? तो केरल की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन है चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, कोचीन या मैसूर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी तिरुवनंतपुरम। केरल की राजधानी कहाँ है? तिरुवनंतपुरम। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत से होकर गुजरता है? ऑप्शन है मकर रेखा, कर्क रेखा, विषुवत रेखा या जीरो डिग्री देशांतर। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर बी सही होगा, कर्क रेखा। कर्क रेखा भारत से होकर गुजरती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पश्चिम बंगाल का मुख्य खनिज उत्पाद क्या है? ऑप्शन है कोयला, मैंगनीज, डोलोमाइट या तांबा। तो पश्चिम बंगाल का मुख्य खनिज उत्पाद क्या है? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कोयला। पश्चिम बंगाल का मुख्य खनिज उत्पाद है कोयला, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, रिएक्टेड स्केल का प्रयोग किया जाता है किसके लिए किया जाता है? शरीर का ताप को मापने के लिए, महासागर की गहराई मापने के लिए, हवा की तीव्रता मापने के लिए या भूकंप मापने के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, भूकंप की तीव्रता मापने के लिए रिएक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो ऑप्शन है गुजराती साहित्य में विशिष्ट सेवार्थ के लिए, भारतीय चलचित्र में विशिष्ट सेवार्थ के लिए, या भारतीय खेल में विशिष्ट सेवार्थ के लिए, या भारतीय संगीत के विशिष्ट सेवार्थ के लिए। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, भारतीय चलचित्र में विशिष्ट सेवार्थ के लिए, यानी भारतीय फिल्मी उद्योग में अच्छे काम के लिए क्या दिया जाता है? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी एक नृत्य है, कुचिपुड़ी कहाँ का नृत्य है? तो ऑप्शन है इसके तमिलनाडु का, कर्नाटक का, आंध्र प्रदेश का या केरल का। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा option number C, Kuchipudi Andhra Pradesh. यानी कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का एक नृत्य है। कहाँ की? आंध्र प्रदेश का। कौन? कुचिपुड़ी। ऐसे आप याद रखते हैं, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भरतनाट्यम मूलतः कहाँ का नृत्य है, ये हमें बताना है। तो इसके ऑप्शन है तमिलनाडु का, कर्नाटक का, केरल का या आंध्र प्रदेश का। तो भरतनाट्यम कहाँ का है? ऑप्शन ए तमिलनाडु का नृत्य है। भरतनाट्यम तमिलनाडु का नृत्य है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, और आज का ये अंतिम क्वेश्चन होगा। तो चलिए देखते हैं, सही जोड़े को इंगित कीजिए। इसमें से बताना है सही जोड़ा कौन सा है। हरिप्रसाद चौरसिया शहनाई वादक, क्या बजाते हैं? तो शहनाई बजाते हैं। विलायत खान वायलिन बजाते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरण रानी बांसुरी बजाती है या पंडित रविशंकर सितार बजाते हैं? तो इसमें से हमें सही सही बताना है। तो सही क्या है? सही है option number D, Pandit Ravishankar sitar वादक हैं। तो ये पंडित रविशंकर क्या बजाते हैं? सितार बजाते हैं। चलिए इसी के साथ आज का हमारा ये सेशन का पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हाँ, आप हमारे चैनल Examdwar पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन है उसे भी दबा ले, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आप हमारे चैनल Examdwar पे मैथ, जीके और रीजनिंग सभी का वीडियो देख सकते हैं। वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ से आप सभी वीडियो देख सकते हैं। साथ ही आप हमसे व्हाट्सअप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए लिंक दे दिया गया है। साथ ही व्हाट्सअप, व्हाट्सअप का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ से आप डायरेक्ट हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं। हम आपसे मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।